दोस्तों, अजय देवगन और आर माधवन की साल 2024 की मोस्ट अवेटेड फिल्म शैतान इस शुक्रवार को सिनेमाघरों में रिलीज हो चुकी है। इस फिल्म के रोंगटे खड़े कर देने वाले ट्रेलर के रिलीज के बाद से ही shaitan movie को लेकर काफी बज बना हुआ था और फैंस काफी बेसब्री से इसके सिनेमाघरों में दस्तक देने का इंतजार कर रहे थे। वहीं महाशिवरात्रि के मौके पर shaitan movie को मेकर्स ने दर्शकों के हवाले कर दिया और इसे देखने के लिए थिएटर्स में ऑडियंस की भीड़ उमड़ पड़ी। इसी के साथ shaitan movie ने रिलीज के पहले दिन बॉक्स ऑफिस पर गर्दा उड़ा दिया। वहीं दूसरी ओर यामी गौतम की लीड रोल वाली मूवी article 370 सिनेमा घरों में दो हफ्तों से धूम मचा रही है। फिल्म ने अपने बजट से कई गुना ज्यादा का collection कर लिया है। वहीं अब ये फिल्म रिलीज के तीसरे हफ्ते में एंट्री कर चुकी है और अब भी इसकी बॉक्स ऑफिस पर पकड़ मजबूत बनी हुई है। फिलहाल दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं यामी गौतम की मूवी article 370 और अजय देवगन की मूवी शैतान के box office collection के बारे में। आखिर इन दोनों मूवी ने अभी तक दुनिया से कितने रुपए की कमाई कर ली है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप यामी गौतम या फिर अजय देवगन को एक बेहतरीन अभिनेता मानते हैं तो इस वीडियो को दिल से लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और वीडियो के लास्ट तक जरूर बने रहना। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं अजय देवगन की मूवी शैतान के box office collection के बारे में। हॉरर ड्रामा shaitan movie का रिलीज से पहले ही काफी क्रेज देखा जा रहा था। अब तक की मिली हुई रिपोर्ट के मुताबिक फिल्म ने पहले दिन के लिए एक लाख छिहत्तर हजार टिकटों की प्री सेल की थी और इसने एडवांस बुकिंग में ही चार करोड़ चौदह लाख रुपए की कमाई कर ली थी और सिनेमाघरों में पहुंचते ही shaitan movie ने दर्शकों को अपने वश में कर लिया। इसी के साथ फिल्म को ऑडियंस से काफी शानदार रिस्पॉन्स मिला। shaitan movie को फर्स्ट डे देखने वाले लोगों ने सोशल मीडिया पर भी इसकी जमकर तारीफ की और साल 2024 की ब्लॉकबस्टर फिल्म बताया। हालांकि क्रिटिक्स की ओर से इसे मिक्स review मिल रहे हैं। वहीं अब इस फिल्म की रिलीज के पहले दिन की कमाई के शुरुआती आंकड़े सामने आ गए हैं। अब तक की मिली हुई रिपोर्ट के मुताबिक shaitan movie ने रिलीज के अपने पहले दिन 14 करोड़ 50 लाख रुपए का collection किया है। shaitan movie ने रिलीज के पहले दिन 14 करोड़ 50 लाख रुपए की कमाई की है और इसी के साथ इस फिल्म ने अजय देवगन की भोला और आयुष्मान खुराना की ड्रीम गर्ल 2 मूवी का रिकॉर्ड ब्रेक कर दिया। बता दें कि भोला मूवी ने रिलीज के पहले दिन 11 करोड़ 20 लाख रुपए की कमाई की थी, जबकि ड्रीम गर्ल 2 मूवी ने रिलीज के पहले दिन 10 करोड़ 70 लाख रुपए का नेट collection किया था। वहीं उम्मीद की जा रही है कि वीकेंड पर फिल्म की कमाई में उछाल आएगा और ये कई रिकॉर्ड्स ब्रेक कर सकती है। shaitan movie ने डबल डिजिट में ओपनिंग की है। वहीं फिल्म के बजट की बात करें तो अब तक की मिली हुई रिपोर्ट के मुताबिक shaitan movie का बजट 60 करोड़ से 70 करोड़ रुपए के बीच बताया जा रहा है। ऐसे में फिल्म ने पहले ही दिन 10 करोड़ से ज्यादा का collection कर लिया है। ऐसे में फिल्म के लिए अपना बजट वसूलना अब ज्यादा मुश्किल नहीं होगा।
वहीं अगर ये फिल्म वीकेंड पर और रफ्तार के साथ collection करती है तो उम्मीद की जा सकती है कि ये फिल्म साल 2024 की ब्लॉकबस्टर फिल्म बन सकती है। Shaitan movie में अजय देवगन की एक्टिंग की तो खूब तारीफ हो रही है, लेकिन फिल्म में आर माधवन ने अपने खौफनाक रूप को दिखाकर सारी लाइमलाइट बटोर ली। वहीं जानकी बोडीवाला ने अपनी दमदार एक्टिंग से काफी इंप्रेस किया है। Shaitan movie का डायरेक्शन विकास बहल ने किया है। शैतान गुजराती फिल्म वश की हिंदी रीमेक है। ओरिजिनल फिल्म देखने वालों ने पहले ही दावा किया था कि ये फिल्म अब तक की सबसे डरावनी फिल्म है। दोस्तों अब बात करते हैं yami gautam की मूवी article 370 के 15 दिनों के box office collection के बारे में। जम्मू कश्मीर में अनुच्छेद 370 को हटाने पर बेस्ड yami gautam, Priyamani और अरुण गोविल की लेटेस्ट रिलीज मूवी article 370 की पीएम मोदी ने भी तारीफ की थी। प्रधानमंत्री ने कहा था कि अच्छा है, इस फिल्म से लोगों को काफी जानकारी मिलेगी। इसके बाद फिल्म को लेकर ऑडियंस में भी काफी एक्साइटमेंट बढ़ गई थी। हालांकि article 370 की शुरुआत थोड़ी धीमी रही, लेकिन इसके बाद फिल्म ने रफ्तार पकड़ ली और जमकर collection भी किया। ये फिल्म अपने बजट से काफी ज्यादा कमाई कर चुकी है। वहीं article 370 की कमाई की बात करें तो इस फिल्म के पहले हफ्ते का collection 35 करोड़ 60 लाख रुपए रहा। वहीं दूसरे हफ्ते में इस फिल्म ने 22 करोड़ 30 लाख रुपए की कमाई की। अब article 370 movie रिलीज के तीसरे हफ्ते में है और इसके थर्ड फ्राइडे यानी कि 15वें दिन की कमाई के शुरुआती आंकड़े सामने आ गए हैं। अब तक की मिली हुई रिपोर्ट के मुताबिक article 370 movie ने रिलीज के 15वें दिन 1 करोड़ 65 लाख रुपए का कारोबार किया है। इसी के साथ article 370 movie की 15 दिनों की कुल कमाई 59 करोड़ 55 लाख रुपए हो गई है। आदित्य सुहास जम्भाले द्वारा निर्देशित और आदित्य धर द्वारा प्रोड्यूस article 370 movie को घरेलू बाजार में काफी शानदार रिस्पांस मिला। वहीं वर्ल्ड वाइड भी फिल्म को दर्शकों ने काफी पसंद किया। फिल्म ने दुनिया भर में दो हफ्तों में 77 करोड़ रुपए से ज्यादा का collection कर लिया है और अब 100 करोड़ का आंकड़ा छूने की ओर तेजी से बढ़ रही है। उम्मीद है कि article 370 movie world wide जल्द ही 100 करोड़ का आंकड़ा पार कर जाएगी। article 370 movie पिछले दो हफ्तों में box office पर एक तरफा राज कर रही है। हालांकि अब इस फिल्म को टक्कर देने के लिए अजय देवगन की Shaitan movie आ चुकी है। Shaitan movie ने रिलीज के पहले दिन 14 करोड़ 50 लाख रुपए के साथ दमदार ओपनिंग की है। ऐसे में Shaitan movie अब article 370 movie की कमाई की रफ्तार पर ब्रेक लगा सकती है। अब देखने वाली बात होगी कि Shaitan movie के आगे article 370 movie कितने रुपए का collection कर पाती है। दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। मिलते हैं किसी नए अपडेट के साथ।